चार धाम प्रोजेक्ट बद्रिनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमनोत्री, 827 किलो मेटर, ये 566 किलो मेटर कम्पलीट हो गए, 12,000 करोड का है सुप्रीम कोट में केस थी, अब क्लियर हो गई है, मैं 2003 दिसेम्बर तक इसको पूरा करूगा, एक मेरा सपना था, वो बहुत मशिन पहुचा ये, माइनस 5 डिग्री, माइनस 3 डिग्री, अब बियारो का काम केवल बाकी है, 85% रोड पूरा हुआ है, अब मैं बोल रहा हूं उनकों की जल्दी जाना है, मुझे भी जाना है, क्योंकि मैं नेपाल से और चाहना से नहीं जाना चाहता था, तो मानस सरोवर को मैं आपको वचन देता हूं, कि 2023 डिसंबर के बाद हिंदुस्तान के लोग पितरवागर से मानस सरोवर जा सकेंगे अपने रोड और ये रोड बन जाएगा, बाद में चार धाम प्रोजेक्ट, बद्रिनाथ, केदारनाथ, गंगोतरी, यमनोतरी, 827 किलोमेटर, ये 566 किल करूगा, एक मेरा सपना था, वो बहुत कठिनाएं आ रही है, कि मानस सरोवर को पितरवागर से, उत्तराखन के पितरवागर से जाना, और वो काम चल रहा है, विशेश फाइटर जेट ये हेलिकाप्टर को यूज करके हुआ मशिन पहुचाईए, माइनस 5 डिग्री, माइन जाना चाहता था, तो मानस सरोवर को मैं आपको वचन देता हूँ, कि 2023 डिसंबर के बाद, हिंदुस्तान के लोग पितरवागर से मानस सरोवर जा सतेंगे अपने रोड, और ये रोड बन जाएगा, बाद में, चार धाम प्रोजेक्ट, बद्रिनाथ, केदारनाथ, गंगोत यमनोत्री, 827 किलोमेटर, ये 566 किलोमेटर कम्पलीट हो गए, 12,000 करोड का सुप्रिम कोट में केस थी, अब क्लियर हो गई है, मैं 2003 दिसेंबर तक इसको पूरा करूँगा, एक मेरा सपना था, वो बहुत कठिना ही आ रही है, कि मानस सरोवर को पितरागर से, उत्तराखन के पितरागर से जाना, और वो काम चल रहा है, विशेश फाइटर जेट हेलिकाप्टर को यूज करके होगा मशिन पहुचाईए, मानस फाइव डिग्री, मानस त्री डिग्री, अब ब्यारो का काम केवल बाकी है, 85% रोड पुरा हुआ है, अब मैं बोल रहा हूँ उनको कि ज पितरागर से मानस सरोवर जा सकेंगे अपने रोड और ये रोड बन जाएगा, बाद में